pakistan के पंजाब प्रांत की असेंबली में जमकर मारपीट हुई है। विधायक एक दूसरे से भिड़ गए। इमरान खान की पार्टी पीटीआई और शहबाज शरीफ की पार्टी पीएमएलएन के विधायकों के बीच जमकर मारपीट हुई है। बता दें कि इमरान खान सत्ता से बाहर हो चुके हैं। उनकी जगह पीएमएलएन के अध्यक्ष शहबाज शरीफ pakistan के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। बता दें कि पंजाब प्रांत की असेंबली में भारी हंगामा हुआ है। पंजाब असेंबली के डिप्टी स्पीकर पर पीटीआई और पीएमएलक्यू के विधायकों ने हमला कर दिया। इमरान खान की कुर्सी जाने से उनकी पार्टी पीटीआई के नेता और कार्यकर्ता खासे नाराज हैं। बता दें कि लाहौर हाई कोर्ट ने शुक्रवार को पंजाब विधानसभा को निर्देश दिया था कि राज्य के दूसरे सबसे बड़े प्रांत के नए मुख्यमंत्री के चुनाव के लिए 16 अप्रैल से पहले मतदान कराया जाए। ये पद उस्मान बजदार के इस्तीफे के बाद से खाली पड़ा है। इससे पहले नए मुख्यमंत्री के लिए मतदान 3 अप्रैल को होना था, लेकिन प्रदर्शन कर रहे विपक्षी नेताओं द्वारा कथित तौर पर विधानसभा हॉल में तोड़फोड़ किए जाने के चलते इसे 6 अप्रैल तक स्थगित कर दिया गया था। हालांकि बाद में इसे 16 अप्रैल तक टाल दिया गया। गौरतलब है कि पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के करीबी उस्मान बजदार ने 1 अप्रैल को पंजाब के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद पंजाब विधानसभा ने सदन के नए नेता के चुनाव के लिए सत्र बुलाया था। फिर जब पंजाब विधानसभा का सत्र बुलाया गया तो सत्तारूढ़ पीटीआई के विधायकों ने डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया। प्रस्ताव पेश किए जाने के बाद पंजाब विधानसभा को सरकार ने सील कर दिया और वहां भारी पुलिस बल तैनात कर दिया था। दरअसल pakistan के पंजाब प्रांत के नए मुख्यमंत्री का चुनाव होना है। इसके लिए हमजा शहबाज और परवेज इलाही के तौर पर दो नाम आगे रखे गए हैं और दोनों के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। शहबाज को पीएमएलएन और सहयोगी पार्टियों द्वारा संयुक्त उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतारा गया है, जबकि इलाही को पीएमएलक्यू ने आगे किया है। पीएलएमक्यू को इमरान खान की पार्टी पीटीआई का समर्थन मिला हुआ है। 16 अप्रैल का सत्र लाहौर हाई कोर्ट के बुधवार के आदेश के अनुरूप हो रहा है, जिसमें उसने जल्दी चुनाव कराने और डिप्टी स्पीकर की शक्तियों को बहाल करने की हमजा की याचिका को खारिज कर दिया था। बता दें कि डिप्टी स्पीकर की शक्तियों को पिछले हफ़्ते वापस ले लिया गया था। उन्हें अदालत ने 16 अप्रैल को चुनाव कराने के लिए कहा था। पूर्व राज्यपाल चौधरी मोहम्मद सरवर को पिछले हफ़्ते उनके पद से हटा दिया गया था। Desk report, DK news.